नमश्कार दोस्तों मैं अंकर उपाध्या, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Share Market Analysis में दोस्तों यहापे मैं आप सभी के साथ बात करूँगा एक छोटे स्टॉक के बारे में और कंपनी का नाम है BCL Industries इस शेर की बात करूँ तो पिछले कुछ दिनों में इसमें बहुत बड़ा एक्षन देखा है आपने अगर मैं इसके weekly returns आपको बता हूं लगबग 11% स्टॉक भागा है एक महिने में कुछ ज्यादा खास returns नहीं है क्योंकि स्टॉक अल्मोस्ट 390 के लेवल से नीचे के रिगा जो कि अभी recently होती हुई दिखें corporate action के द्वारा तो चलिए start करते हैं समझने की कोशिश करते हैं क्या हुआ है company में सबसे पहले मैं आपको बता हूँ अगर BCL Industries की board meeting थी 12th January को जहां पे उन्होंने around 55,83,334 shares का fully convertible warrants निकाले जिसमें कुछ बड़े नाम सामने आए है promoters और public की तरफ से भी तो वही मैं आप सभी के साथ share कर रहा हूँ कि कि किस को allot करे गई है यह warrants और कितने कितने करे गई है मैं स्क्रीन पर आपके लिए paste भी कर दूँ हूँ आप easily पढ़ सकते है promoter group से बात करें promoters and promoter group से तो यहाँ पर चार नाम सामने आए है पहला है मिस्टर राजेंदर मित्तल जी का जिनका pen card दिया है उसके बाद जो maximum number of warrants to be allotted around 6 lakh है उसके बाद second है मिस सुनीता मित्तल जिननों को around around 5 lakh warrants allot करे गई है third है मिस्टर कुशल मित्तल जी जिनने around 5 lakh 81,000 allot करे गई है and fourth है मिस सारा गर्ग जी जिनने लगबग 11 lakh warrants जारी करे गई है तो यह कुछ नाम थे बड़े promoter and promoter group से लगबग total बताऊ यहाँ पर तो 27 lakh 81,000 तो इनहीं allot करे गई है और जो overall है वो आपको मैंने starting मता है 55 lakh 83,000 something warrants जारी करे है उसमें से लगबग 27 lakh 81,000 तो इनहीं promoter groups को जारी करे गई है बाकी public category से Mr. Aditya Kumar हलवासिया आए है Mr. Amit Gupta है Mr. Pranjal Bandha आ रही है Mr. Shyam Tapadhy है तो यह कुछ नाम है public category से जो कि आप देख सकते grand total यहाँ पर देखा जाए तो लगबग 55 lakh 83,000 है जो public category को उनको around 28 lakh 2000 allot करे गए है fully paid up convertible warrants तो यह एक और इस warrants का जो भाव है मैं आपको भाव बताना चाहूँगा वो 360 रूपीज है यानि इन लोगों को जो यह shares जारी करे हैं वो 360 रूपे की value पर करे गए है और stop का price currently जो trade कर रहा है वो 414 है मैं एक example से भी बता हूँ आपको तो recently Yes Bank में भी कुछ इसी प्रकार का हुआ था Advent and Carle Group को जहाँ पर जो warrants जारी करे गए हैं वो 14.82 रूपीज के भाव पे करे थे and shares around 13.72 या 13.78 के भाव पे थे तो यहाँ पर केवाल warrants जो की 360 रूपीज पर जारी करे गए हैं और मैंने आपके साथ नाम भी शेयर करें होप आपको इस जानकारी समय पसंद दौना होगी Thank you so much for watching this video Have a great day guys